हेलो दोस्तों, नमस्कार। दोस्तों, आज मैं आपको करवा चौथ की सोना धोबन की कहानी सुनाने जा रही हूँ, जो कि बहुत ही पतिव्रता स्त्री थी और उसने कैसे सेठ की बेटी का सुहाग वापस किया। तो चलिए कहानी को सुनते हैं। किसी नगर में एक सेठ रहता था, उसके सात बेटे और एक बेटी थी। बेटी का विवाह अभी हुआ था और उसका पहला ही करवा चौथ था। तो भाइयों ने कहा कि बहन को बुला लेते हैं, वो मायके में करवा चौथ का व्रत रखेगी। सातों भाई अपनी बहन को बहुत ज़्यादा प्यार करते थे और बहन भी अपने भाइयों की सारी बातें मानती थी, चाहे वो अच्छी हो या बुरी, बहन सारी बातें अपने भाइयों की मानती थी। साहूकार की बेटी के साथ उसकी सातों भाभियाँ और उसकी माँ भी थीं। शाम को जब सब भाई भोजन करने के लिए बैठे तो उन्होंने अपनी बहन से कहा कि बहन, आओ तुम भी भोजन कर लो। बहन ने कहा, नहीं भाई, मैं अभी भोजन नहीं करूँगी क्योंकि अभी चाँद नहीं निकला है और मैं चाँद को अर्घ दिए बिना भोजन नहीं करूँगी। बहन का उतरा हुआ चेहरा देखकर भाई सोचने लगे कि चाँद तो निकलने में बहुत समय है, तब तक मेरी बहन ऐसे भूखी रहेगी तो हम लोगों के गले से खाना कैसे उतरेगा। ऐसा सोचकर सारे भाई उठकर बाहर चले गए। एक भाई ने पेड़ के ऊपर चढ़कर छलनी ली और उसमें दिया रखकर दूसरे भाई ने कहा कि बहन चलो चाँद उग आया है, तुम अर्घ देकर भोजन कर लो। बहन ने अपनी भाभियों से कहा, भाभी आप लोग भी भोजन कर लो, अर्घ दे लो। तो भाभियों ने कहा, तुम्हारा चाँद निकला होगा, हमारा चाँद अभी नहीं निकला है, तो तुम ही अर्घ दे लो, तुम ही भोजन कर लो। और इस इतना कहकर भाभियाँ वहाँ से चली गईं। लेकिन बहन ने भाभियों की बात अनसुनी कर दी और भाइयों के दिखाए हुए दीपक को चाँद समझकर उसने अर्घ दे दिया और भोजन करने बैठ गई। लेकिन जैसे ही उसने पहला कौर मुँह में डाला, उसके ग्रास में बाल आ गया। दूसरा कौर मुँह में डालते ही छींक आ गई और तीसरे ग्रास को मुँह में रखते ही ससुराल से बुलावा आ गया कि उसका पति बहुत बीमार है, वह फ़ौरन चली आए। तो वह फ़ौरन अपने भाइयों के साथ अपने ससुराल जाने के लिए निकल पड़ी। जब वो ससुराल पहुँची तो उसका पति मर चुका था। तो उसकी सास ने कहा कि अब तुम यहाँ क्या करने आई हो, तुम यहाँ से चली जाओ। वह रोती हुई जंगल में आ गई और वहाँ भाइयों के साथ बैठकर रोने लगी। उधर से करवा माता जा रही थी तो उन्होंने उससे पूछा कि बेटी क्या हुआ है तुम्हें, तुम क्यों रो रही हो? तो उसने सारी बात कह सुनाई। तब करवा माता ने कहा कि बेटा, यहाँ से सात समंदर पार सोना धोबिन रहती है, उसके अंदर बहुत शक्ति है, वही तुम्हारे पति को वापस ला सकती है। कोई जाकर सोना धोबिन को अगर ले आए मनाकर तो वो तुम्हारे पति को जीवित कर देगी।
इतना सुनने पर सातों भाइयों ने कहा कि हम सोना धोबिन को लेने जाएँगे और वो सातों भाई सोना धोबिन को लेने के लिए सात समुंदर पार यात्रा करके चले गए। वहाँ जाकर उन्होंने सोना धोबिन को सारी बात बताई और उनके पैरों पर गिरकर उनसे चलने के लिए निवेदन किया। सोना धोबिन आने के लिए तैयार हो गई और उसने चलते समय अपनी बहुओं से कहा कि अगर तुम्हारे ससुर जितना भी चिल्लाएँ, तुम दरवाजे को नहीं खोलना और उनको एक कमरे में बंद कर दिया। जब सोना धोबिन आई तो करवा चौथ का व्रत आया। उसने साहूकार की बेटी को काले रंग की चुनर और अपना लाल रंग की चुनर ओढ़कर बैठ गई और पूजा शुरू कर दी। पूजा होते होते जब उसने सुहाग देना शुरू किया, जब सोना धोबिन ने अपनी मांग से सिंदूर निकाल कर साहूकार की बेटी के मांग में भरा तो जैसे जैसे सुहाग देती जाती, साहूकार की बेटी की चुनरी लाल होती जाती और सोना धोबिन की चुनरी काली होती जाती। कथा पूरी होने पर और पूजा समाप्त होने पर साहूकार की बेटी का पति जीवित हो उठा और उधर सोना धोबिन का पति खत्म हो गया। उसके बाद सोना धोबन वहाँ से सात समुद्र पार फिर उसके भाई उसको छोड़ कर आते हैं और सोना धोबन एक साल इंतज़ार करती है कि करवा चौथ आएगा, तब वह पूजा करेगी और अपने पति को जीवित करेगी। एक साल बाद जब करवा चौथ आता है तो सोना धोबन व्रत रहती है और उसके बाद वो पूजा करते ही उसका उसका पति जीवित हो जाता है और कहता है, मैं तो बहुत सोया। तो उसने कहा, सोए नहीं थे। तो इस प्रकार से करवा चौथ माता ने जैसे उसके सुहाग को वापस किया, वैसे ही सबके सुहाग को बना कर रखें और सब पर अपनी दया दृष्टि रखें। और आपको कहानी कैसी लगी तो दोस्तों ज़रूर बताइएगा। धन्यवाद।